नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। दस अप्रैल से लगने वाले सीएम के जनता दरबार में इन लोगों को मिलेगी अनुमति। मनीष कश्यप मामले पर दस अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। सासाराम में जुमे की नमाज को लेकर अलर्ट। बिहार में कोरोना मरीजों की संख्या छियालीस पर पहुंची। Shardul thakur को लेकर इरफान पठान का बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दस अप्रैल से लगने वाले सीएम के जनता दरबार में इन लोगों को मिलेगी अनुमति। बिहार विधानसभा का सत्र समाप्त हो चुका है। ऐसे में अब एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपना जनता दरबार लगाने की शुरुआत की जा रही है। बता दें कि दस अप्रैल को लगने वाला जनता दरबार लगभग डेढ़ महीने बाद लगाया जाएगा। हालांकि सीएम नीतीश के जनता दरबार में उन लोगों को ही जाने की अनुमति दी जाएगी जिन्होंने कोविड का टीका ले लिया हो और उनका जांच नेगेटिव आया हो। वहीं इसमें जाने के लिए लोगों को ऑनलाइन आवेदन करने की जरूरत होगी। उसके बाद आवेदन किए गए लोगों में से प्रशासन के द्वारा लोगों का चयन कर पूरी जांच पड़ताल के बाद जनता दरबार में जाने की अनुमति दी जाएगी। मालूम हो कि जनता दरबार सचिवालय संवाद के ठीक बगल में बनाए गए हॉल में लगाया जाएगा। वहीं इसके बाद सीएम नीतीश कैबिनेट की बैठक भी करेंगे। मनीष कश्यप मामले पर दस अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। तमिलनाडु प्रकरण से विवादों में घिरकर गिरफ्तार किए गए मनीष कश्यप के द्वारा अलग अलग राज्यों में दर्ज मामलों को एक साथ जोड़ने के लिए और एन एस ए को हटाने की मांग को लेकर पाँच अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दर्ज करवाई गई थी। वहीं उनके द्वारा दर्ज की गई इस अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अब दस अप्रैल को सुनवाई की जाएगी। बता दें कि उनकी याचिका पर सुनवाई सी जे I D Y Chandrachud के द्वारा की जाएगी। बता दें कि मनीष कश्यप तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों के साथ मारपीट की घटना को गलत तरीके से सोशल मीडिया पर पेश किए जाने को लेकर गिरफ्तार किए गए थे। वहीं बीते दिन मनीष कश्यप का केस सुप्रीम कोर्ट के सामने गया, जिस पर मुख्य न्यायाधीश ने यह कहकर केस आगे बढ़ाकर दस अप्रैल को कर दिया कि केस उन्होंने पढ़ा नहीं है। फिलहाल तमिलनाडु की मदुरई कोर्ट के द्वारा मनीष कश्यप को उन्नीस अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। सीएम डिप्टी सीएम ने एक साथ किया पटना मेट्रो परियोजना के टी बी एम का उद्घाटन। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा निर्माणाधीन मोइनुल हक स्टेडियम के पास पटना मेट्रो परियोजना के पहले टनल बोरिंग मशीन महावीर का उद्घाटन किया गया। बता दें कि इस मशीन का वजन लगभग चार सौ बीस मीट्रिक टन है। वहीं अब इसके इस्तेमाल से खुदाई के काम में काफी तेजी आएगी। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह दूसरा मौका है जब टी बी एम मशीन को जमीन पर असेंबल किया गया है और फिर से उसे क्रैडल पर मेगा लिफ्ट की मदद से उतारा गया है। मालूम हो कि ये मशीनें अभी जमीन से सोलह मीटर नीचे है। इस मशीन के उद्घाटन हो जाने से अब पटना मेट्रो परियोजना के काम में तेजी आएगी।
भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे के मौत मामले पर Samar Singh गिरफ्तार। कुछ दिनों पहले भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे सारनाथ के एक होटल में मृत पाई गई थी। वहीं अब इस मामले को लेकर भोजपुरी सिनेमा जगत के मशहूर सिंगर और आकांक्षा के बॉयफ्रेंड Samar Singh को पुलिस के द्वारा विदेश भागने की आशंका को देखते हुए उसके नाम का लुकआउट नोटिस जारी कर उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद से गिरफ्तार कर लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आकांक्षा दुबे की मां के द्वारा Samar Singh के खिलाफ धारा तीन सौ छह के तहत मुकदमा दर्ज कराया गया था। इसके साथ ही उनकी मां के द्वारा Samar Singh के भाई संजय सिंह के खिलाफ भी केस दर्ज कराया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल आकांक्षा दुबे का पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ चुका है, जिसमें यह पाया गया है कि उनके पेट में कुछ बीस एम एल भूरे रंग का संदिग्ध लिक्विड पदार्थ और साथ ही अभिनेत्री का mucous membrane of stomach choked मिला है। इसके अलावा अभिनेत्री की कलाई पर चोट के निशान भी पाए गए हैं। सिंगर अभिजीत ने Bihar को लेकर अपने बेटे से कहा ये। मशहूर प्लेबैक सिंगर अभिजीत सिंह बीते दिन Bihar के वैशाली में आयोजित वैशाली महोत्सव में अपने बेटे जय भट्टाचार्य के साथ पहुंचे। बता दें कि बीते दिन इस कार्यक्रम का अंतिम दिन था। वहीं सिंगर अभिजीत सिंह को सुनने के लिए बड़ी संख्या में लोग मौजूद थे। बता दें कि इस दौरान अभिजीत सिंह ने अपने बेटे जय भट्टाचार्य का लोगों से परिचय कराया और साथ ही मजाकिया अंदाज में अपने बेटे से और वहां मौजूद लोगों से कहा कि पापा लोग प्रमोट करते हैं, लेकिन मैं इसको बड़े ही मुश्किल से जबरदस्ती लेकर आया हूं, इसलिए आप लोग भी जबरदस्ती इसे गवाएं। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि आप लोग इसे आशीर्वाद देंगे। इसके साथ ही उन्होंने अपने बेटे से कहा कि अगर तुम यहाँ नहीं आते तो यह Bihar है, यहाँ के लोग तुम्हें उठवा कर ले आते, यहाँ पर लोग प्यार से उठवा लेते हैं। सासाराम में जुमे की नमाज को लेकर अलर्ट। रामनवमी में Bihar के सासाराम और नालंदा में हुए दो समुदायों के बीच हुए हिंसा को लेकर प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। यही वजह है कि रोहतास जिले के सासाराम में जुमे के मौके पर यानी कि आज प्रशासन के द्वारा जुमे की नमाज के समय शांति व्यवस्था बनाए रखने तथा असामाजिक तत्वों पर नजर रखने के लिए अट्ठाईस मस्जिदों के बाहर प्रशासन की ओर से पुलिस फोर्स की तैनाती की गई है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार अब स्थिति सामान्य होती नजर आ रही है। सातवें दिन कहीं से कोई घटना की सूचना खबर लिखे जाने तक सामने नहीं आई है। इसके साथ ही सभी एक सौ दो जगहों को चिन्हित कर पुलिस बल के साथ दंडाधिकारी चौबीस घंटे अपनी नजर बनाए रखे हुए हैं। मालूम हो कि जिन भी जगहों पर पुलिस और दंडाधिकारी की तैनाती की गई है वे सभी महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल हैं। रामनवमी हिंसा पर नेहा सिंह राठौर का तंज। Bihar में काबा फेम नेहा सिंह राठौर के द्वारा अपने ट्विटर हैंडल की मदद से Bihar में काबा सीजन दो जारी किया गया है। बता दें कि इससे पहले सीजन में नेहा सिंह राठौर के द्वारा यू पी में काबा निकाला गया था, तो वहीं अब Bihar में काबा जारी किया गया है, जिसमें उन्होंने Bihar सरकार पर निशाना साधा है। मालूम हो कि इस गाने में नेहा सिंह राठौर के द्वारा Bihar में रामनवमी के दौरान हुए हिंसा पर जिक्र कर सरकार पर निशाना साधा गया है। इसके अलावा इस गाने में नेहा सिंह राठौर ने जंगल राज दस लाख नौकरी दिलाने की बात पर भी सरकार पर तंज कसा है। मालूम हो कि इस वीडियो में उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अधिक दिख रहे हैं और साथ ही इस वीडियो में लालू यादव का भी जिक्र किया गया है। बता दें कि इस वीडियो को लोगों के द्वारा खूब पसंद किया जा रहा है। वहीं लोगों के द्वारा इस वीडियो पर तरह तरह की प्रतिक्रिया भी दी जा रही है।
आज सीएम नीतीश के घर इफ्तार पार्टी। एक तरफ जहां नौ अप्रैल को राष्ट्रीय जनता दल की ओर से पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के सरकारी आवास दस सर्कुलर रोड पर दावत ए इफ्तार का आयोजन किया जा रहा है, तो वहीं आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपने आवास पर इफ्तार पार्टी का आयोजन किया गया है। बता दें कि आज होने वाले इस इफ्तार पार्टी में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर के साथ साथ सभी दलों के नेताओं को आमंत्रित किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नीतीश कुमार के द्वारा पार्टी का आयोजन तब से किया जा रहा है जब से उन्होंने सत्ता संभाला है। हालांकि कोरोना काल में नीतीश कुमार के द्वारा किसी प्रकार की इफ्तार पार्टी का आयोजन नहीं किया गया था। मालूम हो कि आर जे डी और जे डी यू के अलावा जीतन राम मांझी के द्वारा भी सोलह अप्रैल को इफ्तार पार्टी का आयोजन करवाया जा रहा है। Bihar में कोरोना मरीजों की संख्या छियालीस पर पहुंची। Bihar में कोरोना के मामले में लगातार बढ़ोतरी होते जा रही है। बता दें कि पिछले चौबीस घंटे में Bihar की राजधानी पटना में कोरोना से जुड़े कुल सत्रह नए मामले सामने आए हैं, जिनमें जिले के एक पी एच सी की नर्स भी शामिल है। बता दें कि पटना से सत्रह नए मामलों के सामने आने से अब राज्य में सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर छियालीस पर पहुंच गई है। बता दें कि राजधानी में जो नए मरीज पाए गए हैं उनमें दो मरीज वैशाली से भी आए थे। वहीं पटना के अलावा गया से भी दो कोरोना मरीज के पॉजिटिव होने की खबर सामने आई है। वहीं अगर देश की बात करें तो एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण के छह हजार पचास नए मामले सामने आए हैं। राबड़ी आवास पर होने वाले दावत इफ्तार में हुआ बदलाव। आगामी तेरह अप्रैल को हर साल की तरह इस साल भी राष्ट्रीय जनता दल की ओर से पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के सरकारी आवास दस सर्कुलर रोड पर दावत ए इफ्तार का आयोजन किया जाने वाला था, लेकिन अब इस दावत में कुछ बदलाव कर दिया गया है। बता दें कि अब यह दावत तेरह अप्रैल को न होकर नौ अप्रैल यानी कि रविवार को आयोजित किया जाएगा। नौ अप्रैल को होने वाले इस इफ्तार दावत में Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, वन पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन विभाग के मंत्री तेज प्रताप यादव और राज्यसभा सांसद डॉक्टर मीसा भारती भी उपस्थित रहेंगी। मालूम हो कि पिछले वर्ष हुए इस इफ्तार पार्टी में सीएम नीतीश भी शामिल हुए थे और इसके बाद ही राजनीति ने नई करवट ली थी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एन डी ए को छोड़कर महागठबंधन के साथ जुड़ गए थे। Bihar के नेताओं पर पीके का तंज। आज यानी कि शुक्रवार को राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर अपने जनसुराज पदयात्रा के दौरान Bihar के सारण पहुंचे, जहां उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए Bihar के नेताओं पर तंज कसते हुए कहा कि आज के समय में Bihar में नेता जब जनता के बीच जाते हैं तो भले ही कुछ करे या ना करे, लेकिन दो काम जरूर करते हैं। पहला कि वे अपने विरोधियों को गाली देते हैं और दूसरा कि वो जनता को लालच देते हैं। उन्होंने कहा कि जब तक आप सभी लोग जागरूक नहीं होंगे तब तक मैं आपका कुछ भी काम नहीं करूंगा। मैं आज यहाँ आप लोगों के लिए कुछ अच्छा करने नहीं आया हूँ, मैं बस यह पूछने आया हूँ कि जब सभी नेताओं के द्वारा यह दावा किया जाता है कि उन्होंने लोगों के लिए बहुत कुछ काम किया है और अगर मैं यह मान भी लूँ तो सवाल यह उठता है कि इतना कुछ करने के बाद भी Bihar अब तक देश का सबसे पिछड़ा, गरीब और अशिक्षित भूखमरी वाला राज्य कैसे है।
एम एल सी चुनाव को लेकर umesh Kushwaha की प्रतिक्रिया। जे डी यू के प्रदेश अध्यक्ष umesh Kushwaha के द्वारा एम एल सी चुनाव को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि इस चुनाव में महागठबंधन का प्रदर्शन उम्मीद के अनुरूप नहीं है और इसका हम लोग समीक्षा करेंगे। उन्होंने कहा कि ऐसे कोसी और सारण निर्वाचन क्षेत्र की जनता ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सुशासन पर भरोसे का मोहर लगाने का काम किया है। उनका कहना है कि हमारी पार्टी के द्वारा सिर्फ विकास के मुद्दे पर चुनाव में जाने का निर्णय लिया गया था। यही वजह है कि कोसी और सारण निर्वाचन क्षेत्र की जीत प्रदेश के अंदर किए गए विकास कार्यों की जीत है। यह जग जाहिर है कि सी एम नीतीश के नेतृत्व में Bihar के अंदर अभूतपूर्व विकास से संबंधित अनगिनत कार्य हुए हैं, जिसकी चर्चा आज देश दुनिया में भी होती है। जे डी यू ने सम्राट चौधरी के खिलाफ डी एम को सौंपा ज्ञापन। आज यानी कि शुक्रवार को जे डी यू एम एल सी नीरज कुमार के नेतृत्व में प्रतिनिधिमंडल के द्वारा अधिनियम दो हज़ार सात संपत्ति विरूपण की धारा एक सौ पैंतालीस के तहत बी जे पी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के खिलाफ पटना जिलाधिकारी के आवास पर स्थित कार्यालय पहुंच डी एम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह को ज्ञापन सौंपा गया है। वहीं ज्ञापन सौंपे जाने के बाद जे डी यू एम एल सी नीरज कुमार के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया कि बी जे पी के स्थापना दिवस के दिन बी जे पी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा किदवईपुरी के एक निजी बैंक के बिल्डिंग पर पोस्टर लगाकर जघन्य अपराध किया गया है। यह काम करके उन्होंने नगर पालिका अधिनियम दो हज़ार सात की धज्जियां उड़ा दी है। इसलिए हमारे द्वारा जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया है और कहा गया है कि इस पूरे मामले की जांच की जाए और जिन लोगों के द्वारा कानून तोड़ा गया है उन्हें चिन्हित करके उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। Shardul thakur को लेकर इरफान पठान का बयान। बीते दिन I P L के सोलहवें सीजन के नौवें मुकाबले में कोलकाता नाइट राइडर्स के द्वारा राजस्थान रॉयल्स बैंगलोर को इक्यासी रनों से मात दे दी गई। बता दें कि कोलकाता की इस जीत में Shardul thakur के द्वारा अपनी अहम भूमिका निभाई गई है। दरअसल उन्होंने उनतीस गेंदों पर अड़सठ रनों की अर्धशतकीय पारी खेली। वहीं इनके द्वारा खेली गई शानदार पारी से पूर्व भारतीय ऑलराउंडर इरफान पठान भी उनके फैन बन गए हैं। उन्होंने Shardul thakur की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने जिस तरह की पारी खेली वह शानदार थी। जब शार्दुल मैदान पर उतरे थे तब के के आर के आधे बल्लेबाज डगआउट में वापस लौट चुके थे। उनकी पारी ने मैच का रुख ही पलट डाला। आप इस तरह की पारी की उम्मीद आंद्रे रसेल, नीतीश राणा या मनदीप सिंह से कर सकते हैं। उन्होंने जिस तरह से अपना बेस्ट मोड दिखाया वह एकदम हटकर था। आप शार्दुल से तीस से पैंतीस रनों की पारी की उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन ये पारी तो अविश्वसनीय थी जो सबकी उम्मीदों से परे थी। टी ट्वेंटी में अपने सर्वोच्च स्कोर के साथ शार्दुल ने शानदार प्रदर्शन किया। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सन्नी सहनी, पुरुषोत्तम झा, फैजन आलम, सलीम, कुश कुमार यादव, अनुष्का भगत, शंकर मुखिया, के ए पटेल, उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, कविता कुमारी, रविशंकर, मनु खान, सुशील कुमार सिंह, नुन्नू, गोलू कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar एम एल सी चुनाव में आए परिणाम को देखते हुए किस पार्टी का पलड़ा भारी लग रहा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।